आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यूनिक रेसिपी जो आम से बनने वाली है और गर्मियों में सभी को बहुत पसंद आती है। बहुत ही सुपर टेस्टी kulfi की रेसिपी शेयर करूँगी जो बहुत ही कम चीज़ों से बनेगी, यानी बिना मलाई के, बिना कंडेंस मिल्क के और बिना क्रीम के। बहुत ही कम चीज़ों से, यानी दो तीन चीज़ों से ही बनकर तैयार हो जाएगी ये और बहुत ही सुपर सॉफ्ट दानेदार मलाई rabri kulfi बनकर तैयार हो जाएगी, जिसका टेस्ट ना आपको मार्केट से भी बेटर लगेगा। तो फ़िलहाल आम ले लिया है, आम के सीज़न है तो भाई आम का यूज़ तो करना ही है ना। बस आम को मैंने पानी में डाल दिया था धोकर। कहते हैं ना आम में, आम की तासीर गर्म होती है तो हीट होती है उसमें, इसलिए पानी में थोड़ी देर डाल दो तो अच्छा रहता है। यहाँ मैंने ना फुल फैट मिल्क लिया था और लगभग ये एक लीटर के बराबर है, मैंने कढ़ाई में डाल दिया है, धीमी आंच पे उसे पकने के लिए रख दिया है। और यहाँ पर मैं एक चम्मच भर कर ले रही हूँ कॉर्न स्टार्च और इसे नॉर्मल दूध में ही मैंने मिक्स करके साइड में रख दिया है। ज़रूरत के लिए मैंने ड्राई फ्रूट्स भी ले लिए हैं। बस इतनी ही चीज़ों से आज ये ना हमारी दानेदार रबड़ीदार malai kulfi बनने वाली है। फ़िलहाल दूध को ना इस तरह से चलाते हम पकाएंगे और साइड साइड से जो मलाई जमती जाएगी ना उसको हम इस तरह से करछी से ही निक, मतलब खुरचते हुए दूध में मिलाते जाएंगे। इससे क्या होगा कि मलाई साइड में जमेगी भी नहीं और हमारा दूध जो होगा लच्छेदार रबड़ीदार बन जाएगा। बस इसमें ना ज़्यादा समय नहीं लगेगा, 10 से 15 मिनट का समय लगेगा और आपको लो टू मीडियम फ्लेम पर ही दूध को रखना है। अगर फ्लेम हाई कर दोगे तो फिर दूध उफन कर बाहर आ जाएगा। फ़िलहाल मैंने काजू, कुछ बादाम और हरी इलायची ले ली थी और उसे दरदरा इस तरह से मिक्सर जार में यहाँ पीस लिया है। करीब 10 से 12 बादाम थे और 10 से 12 ही काजू और चार, तीन से चार हरी इलायची। ये देखो इतना दानेदार मैंने इसे पीस लिया है मिक्सर जार में। यकीन नहीं मानेंगे आप, बहुत ही कम चीज़ों से। ड्राई फ्रूट ऑप्शनल है, अगर नहीं है तो स्किप भी कर सकते हो आप। फ़िलहाल मेरे पास थे तो मैंने डाल दिया। वैसे अधिकतर मैं नहीं इस्तेमाल करती हूँ वो चीज़ें, क्योंकि सभी के पास ज़रूरी नहीं है कि ये सब चीज़ें अवेलेबल हों। और ये देखो दूध, देखो मैं दिखा रही हूँ आपको, दूध का कलर भी चेंज हो चुका है। और ये देखो पहले से दूध की क्वांटिटी भी रिड्यूस हुई है और ये थोड़ी थोड़ी मलाई भी अंदर जमने लगी है। चलिए दूध को तो मैंने साइड में रख दिया है और आम ले लिया है। ये ना आम आपको एकदम मीठा वाला आम लेना है यहाँ पर, यानी एकदम बढ़िया किसी भी क्वालिटी का आप आम ले सकते हो, लेकिन हाँ अच्छा पका हुआ और मीठा आम होना चाहिए। फ़िलहाल ये आम ले लिया है मैंने और इसका छिलका मैं हटा लूँगी। अक्सर मैं काटने के बाद ही इसका जो होता है ना गूदा निकालती हूँ, लेकिन आज इस तरह से छिलका हटा कर मैं निकाल रही हूँ। ये देखो बहुत आसानी से निकल रहा है और आराम से निकालना, बिल्कुल भी आम वेस्ट नहीं होना चाहिए।
तो बस छिलका इस तरह से बहुत पतला छिलका है जो मैं इस तरह से आराम से चाकू से निकल भी जा रहा है ये। तो बस इस तरह से निकालने के बाद सारा पल्प हम निकाल लेंगे और उसे अच्छी तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में करने के बाद मिक्सर जार में एक फ़ाइन प्योरी बना लेंगे इसके, यानी बिना पानी डाले ही हमें इसका पल्प तैयार करना है। ये देखो गुठली भी मैंने इस तरह से अच्छी तरह से निकाल ली है। थोड़ी बहुत लगी थी ना, मैंने चम्मच का इस्तेमाल किया। वैसे मैं अधिकतर क्या करती हूँ ना, चम्मच से ही आम का गूदा मैं निकाल लेती हूँ। और ये देखो आम भी बढ़िया पका हुआ है ना, ये देखो दिखने में दिख रहा होगा आपको कितनी आराम से कट जा रहा है ये। बस छोटे छोटे टुकड़े इस तरह से कर लिए हैं और मिक्सर जार में अब मैं इसका फाइन पेस्ट बनाऊंगी। फ़िलहाल हाथ पहले धो लिया था क्योंकि आम लगा हुआ है ना, तो फिर चिपचिपाहट सी लगती है कोई भी काम करो। बस यहाँ पर हाथ धोने के बाद मैंने दूध को देखो चेक कर लिया, दूध की क्वांटिटी और भी रिड्यूस हो गई है। और ये देखो मलाई भी आपको दिख रही होगी और कलर भी दूध का देखो किस तरह चेंज हो रहा है। फिलहाल मैंने यहाँ पर चाय वाला फ्राई पैन अपना ले लिया है जिसमें मैं चाय बनाती हूँ और दूध को यहाँ साइड में रख दे रही हूँ मैं दूसरे चूल्हे पर। और इस फ्राई पैन में ना अब हम चीनी मेल्ट करेंगे, यानी कैरमलाइज़ करेंगे चीनी को। तो गैस का फ्लेम लो रखना आप ना, चीनी जलने लगेगी यहाँ पर। फ़िलहाल ये जब से गैस पाइपलाइन लगी है ना, लो फ्लेम पर भी ये गैस मतलब गैस की जो फ्लेम निकलती है ना बहुत तेज़ निकलती है। तो बस आ, मैं इसे धीमी आंच पे इस तरह से मेल्ट कर रही हूँ और इसे हिलाते हुए मेल्ट करना, वरना ये जलने लगेगा एक तरह से और फिर वो जला हुआ सा ना कड़वाहट से आने लगेगी। फ़िलहाल एक तरफ से ये ना थोड़ा डार्क होने लगा था, मैंने चम्मच से हिला दिया है धीमी आंच पे। देखो अब धीमी आंच पे धीरे धीरे इसे मेल्ट होने देंगे हम। जैसे जैसे ये मेल्ट होगा ना आप देखोगे खुद ही एकदम लिक्विड हो जाएगा। बस धीमी आंच पे ही रखना, बिल्कुल भी गैस की फ्लेम हाई मत करना आप, वरना चीनी जल जाएगी और कड़वा टेस्ट आएगा। बस इसे इस तरह से ना मैं मिलाते हुए इसे मेल्ट कर रही हूँ। ये देखो धीरे धीरे ना ये मेल्ट होते जा रहा है और चीनी एकदम कैरमलाइज होने लगेगी। चम्मच में चिपक गई थी ना थोड़ी सी, मैंने निकाल दी है, वरना बाद में निकलेगी नहीं और मेल्ट भी नहीं होगी। बस इसे करने में करीब तीन से चार मिनट का समय लग जाएगा। यहाँ देखो चीनी कितनी अच्छी तरह से कैरमलाइज हो गई है। बस अब क्या है, अब दूध को वापस हम ले आएंगे चूल्हे पर, गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे और चीनी को इसमें ना धीरे धीरे करके डाल देंगे। ये देखोगे आप ना बब्बल उठ रहे हैं ऊपर, तो कोई भी इसमें टेंशन वाली बात नहीं है। चीनी थोड़ी ऐसे हमने डाली है ना तो थोड़ी जम सी गई है, लेकिन जैसे जैसे दूध उबलेगा ना ये पिघल जाएगी और दूध में मिल जाएगी चीनी। और दूध का कलर भी देखो जैसे जैसे मेल्ट होगी ना ये बहुत अच्छा कलर भी आने वाला है दूध में। तो इसे तीन से चार मिनट लग जाएंगे, इस तरह से धीरे धीरे ना ये मेल्ट हो जाएगा। ये देखो धीरे धीरे मेल्ट हो रहा है, आपको दिख रहा होगा ये कड़छी में, और धीरे धीरे मेल्ट होके कम होते जा रहा है और दूध का कलर भी डार्क होते जा रहा है।
तो बहुत ही अच्छा कलर आया है दूध का, ये देखो, है ना, बिल्कुल जो ठेले पे हम खाते हैं रबड़ीदार malai kulfi, matka kulfi, वही वाला कलर दिख रहा है ना ये। बस अब इसे हमें जब तक चीनी मेल्ट होगी तब तक ही पकाना है, क्योंकि मलाई भी हमारी जम चुकी अच्छी तरह से। और यहाँ कॉर्न स्टार्च जो घोला था ना वो भी यहाँ पर मैंने डाल दिया। हाँ, ध्यान रखना कि गैस का फ्लेम लो ही रहे, बिल्कुल भी हाई मत करना इस स्टेज पर। अब क्या है, हमने कॉर्न स्टार्च डाल दिया है, बस दो से तीन मिनट और इसे हम पका लेंगे। ये कॉर्न स्टार्च डालने के बाद दूध है ना थोड़ा थोड़ा गाढ़ा होने लगेगा और इसे गाढ़ा होने में ना कम से कम दो से तीन मिनट का समय लग जाएगा। और तभी ये kulfi ना बना बनने में और खाने में मज़ा आएगा। तो ये देखो, बस धीरे धीरे देखोगे ना आप, जैसे जैसे कॉर्न स्टार्च के साथ दूध उबलेगा ना, इसमें एक थिकनेस आती जाएगी। ये देखो एकदम गाढ़ा गाढ़ा। आप चाहो ना तो इसे इसी तरह ठंडा करके इंजॉय कर सकते हो kulfi शरबत के रूप में भी। मन चाहे ड्राई फ्रूट्स डाल के फ्रिज में अच्छी तरह से चिल्ड कर दो इसे और फिर आराम से आप ये इसे इस तरह भी इंजॉय कर सकते हो। लेकिन मैं यहाँ पर kulfi बनाऊँगी क्योंकि आ, बच्चे अब तो गर्मियाँ जैसे जैसे बढ़ती जा रही है ना, टेम्परेचर इतना बढ़ते जा रहा है ना अब तो आ, मतलब दोपहर को तो जिस तरह मैं जाती हूँ ना स्कूल से लेने नैतिक को, हालत बहुत ही ख़राब हो जाती है, इतनी तेज़ धूप लगती है। तो और आए दिन बच्चों को तो दिन भर खाना नहीं खाना है, लेकिन icecream उससे ज़्यादा चाहिए। icecream हो गई, शिकंजी हो गई, शरबत हो गए, मतलब रोटी से ज़्यादा आजकल यही खाना है। बस बच्चों की तो यही डिमांड होती है, रोटी नहीं खाएंगे, बस kulfi मिल जाए या icecream मिल जाए। फिलहाल दूध गाढ़ा हो गया था, मैंने उसे साइड में रख दिया। और ये आम जो मैंने निकाले थे ना, अब इसे हम एकदम फाइन पल्प यानी फाइन प्योरी बना लेंगे। बिल्कुल भी इसमें कोई भी चंक्स नहीं रहने चाहिए। हाँ, दूध को अब हमें एकदम अच्छी तरह से ठंडा कर लेना है। यहाँ आम को भी ना मैं धीरे धीरे मतलब पल्स मोड पर ही चलाकर एकदम फाइन पेस्ट कर रही हूँ, क्योंकि अगर हम फास्ट चलाएंगे ना कोई छोटे मोटे चंक्स रह जाते हैं। फिर क्या है, ये दूध को ना अब ठंडा करना है, अब कढ़ाई में से मैं दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर रही हूँ, क्योंकि करीब ये रात के साढ़े नौ बज रहे हैं और रात का डिनर वगैरह करने के बाद मैं अपने सारे काम निपटाने के बाद ही किचन में आई हूँ ये kulfi बनाने के लिए, क्योंकि मैं रात भर इसे रख दूँगी फ्रिज में और सुबह इसे निकालूंगी। और रात में ना फ्रिज खुलती भी नहीं किसी काम के लिए, तो इससे अच्छी तरह से ये सेट भी हो जाएगा। फ़िलहाल मैंने इसे फ्रिज में रख दिया था पंद्रह से बीस मिनट के लिए और ये देखो ये अच्छी तरह से ना ठंडा हो गया है। अगर आपके पास टाइम है तो आप पंखे में रख दो और इसे अच्छी तरह से ठंडा हो जाने देना। अब ये देखो अच्छी तरह से ठंडा होने के बाद कितना जम चुका है ये। अब लेंगे हम मिक्सर जार और इसमें हम इसे डाल देंगे।
बस इसी तरह से यहाँ पर ना तो कंडेंस मिल्क का इस्तेमाल किया है हमने, ना ही कोई मलाई का, ना ही व्हिप्ड क्रीम का, यानी कुछ भी नहीं। बस ये हमारा दूध हमने डाला, उसमें आम का पल्प डाला और यहाँ पर जो ड्राई फ्रूट्स पीसे थे ना, वो बस यहाँ थोड़े से मैंने डाल दिए और थोड़े मैं बाद में इस्तेमाल करूँगी। बस इसे तीस से पैंतीस सेकेंड के लिए बस हमें मिक्सर जार में चला लेना है, यानी बस मिलाना है हमें, इसे फाइन पेस्ट नहीं करना है। बस आम का पल्प और दूध मिल जाए, बस इतना ही हमें मिक्सर जार में इसे चलाना है। तो मुश्किल से पच्चीस से तीस सेकंड मुझे लगे हैं। अब इसे ले लिया है मैंने और बस अब भाई मेरे पास तो kulfi मोल्ड नहीं है, अगर आपके पास है तो kulfi मोल्ड ले लेना। मेरे पास तो ये कप है, मैं इसी कप का इस्तेमाल करूँ, चाय पीने के लिए नॉर्मली होते हैं ना, बस इसी में अब बनाऊँगी मैं ये kulfi. आप चाहो तो किसी ग्लास का भी इस्तेमाल कर सकते हो, किसी प्लास्टिक के टिफ़िन का भी इस्तेमाल कर सकते हो, icecream के रूप में इसे जमा सकते हो, इसे कटोरी में भी जमा सकते हो। बस मन चाहे शेप में आप कर सकते हो। यहाँ मैंने थोड़े से ड्राई फ्रूट डाल दिए नीचे एक ग्लास में, देखने में अच्छी लगती है और इस तरह से ना चम्मच से थोड़े थोड़े मैंने इसमें भर दिया है, ये देखो। और ये ना जितना भी मैंने बनाया था ना, छः इन छः कप में ही भरा है पूरा, मैंने बिल्कुल भी बचा नहीं एक्स्ट्रा। ऊपर से थोड़े थोड़े ड्राई फ्रूट और डाल दिए थे, देखने में थोड़ा अच्छा लगता है ना। ड्राई फ्रूट में आप पिस्ता भी ऐड कर सकते हो और, और अपने मनचाहे ड्राई फ्रूट ऐड कर सकते हो। फ़िलहाल मैंने सिर्फ काजू बादाम और हरी इलायची का ही इस्तेमाल किया है। नॉर्मली ये तो सभी के घर में मिल ही जाते हैं ना। फिर क्या था, सिल्वर फॉइल लगाया, आप चाहो तो ऊपर से कोई इको वेस्ट पेपर भी लगा सकते हो, रबड़ बैंड से इस तरह से अच्छी तरह से इसे सील कर दिया और चाकू से हल्का सा कट लगा के ना ये icecream स्टिक नॉर्मली हमें स्टेशनरी पे मिल जाती है, वो लगा दी है। भाई kulfi बना रहे हैं तो kulfi पूरी स्टिक के साथ ही मज़ा आता है ना, बच्चों को करने में मज़ा आता है। देखो नैतिक भी आ गया था मेरी मदद करने की, मम्मी मुझे भी करने दो ना। फिर क्या था, मैंने उसे भी दे दिया, भाई तुम भी इंजॉय कर लो। तो बस उसने भी इस तरह से icecream स्टिक लगाई और अब बस अब चलते हैं इसे फ्रिज में रखते हैं। फ़िलहाल फ्रिज मेरा काफ़ी पुराना है तो इसमें थोड़ा टाइम लग जाता है। आपका फ्रिज बड़ा है और टाइम है तो आपका कम समय में तो आपका कम समय में ही icecream अच्छी तरह जम जाएगा, लेकिन नॉर्मली ना दस से बारह घंटे इसको लग जाते हैं। और यहाँ मैं दोपहर हो गई थी, मुझे स्कूल से मैंने आने के बाद ही icecream निकाली है, क्योंकि बीच में लाइट भी हमारे यहाँ चली गई थी। अब गर्मियाँ आ गई हैं ना, तो पानी और लाइट की समस्या आती रहती है। लाइट भी बार बार जा रही है, फिर आ रही है, जा रही आ रही, कभी कभी इतनी परेशान करती है ना कि हालत ख़राब हो जाती है, गर्मी और ये फिर लाइट की समस्या। फ़िलहाल चलते हैं, icecream मैंने निकाल लिया है और इस तरह से बस अब सिल्वर फॉयल अलग कर देंगे हम और इसे हम कप से बाहर निकाल लेंगे। ये देखो ये जम चुकी है अच्छी तरह से और ऊपर से पूरी जो ड्राई फ्रूट हमने डाली थी ना, और नीचे ड्राई फ्रूट, और ये एकदम सॉफ्ट, बिल्कुल भी सख्त नहीं, इतनी सॉफ्ट है, इतनी रबड़ीदार malai kulfi जमी है ना। ये देखो सुपर सॉफ्ट रबड़ीदार malai kulfi है ये और बहुत ही खाने में टेस्टी है।
एकदम क्रीमी टेक्सचर आएगा, एकदम रबड़ीदार टेक्सचर है इसका और खाने में भी उतना ही मज़ा आएगा। आप खुद ही सोच सकते हो जिसमें rabri rabri के साथ साथ आपको आम का भी मज़ा मिलने वाला है। इतनी टेस्टी kulfi आज बनकर तैयार हुई थी। तो ये टेस्टी अब बनाओगे ना तो यकीन मानोगे बनाते भर में बच्चे चट करने वाले हैं और इतनी ज़बरदस्त ये kulfi बनती है कि बचपन की याद आपको आ जाएगी। देखो मैं दिखा रही हूँ आपको, एक्चुअली हमारे लाइट चली गई थी जिसकी वजह से थोड़ा सा ये ना मेल्ट हो गया था, तो मैंने इसे तो बच्चे कह रहे थे मम्मी निकाल लो अब कितना और टाइम लगेगा। बस ये देखो मैं आपको दिखा रही हूँ, ये ऊपर से ड्राई फ्रूट, ये देखो इसका टेक्सचर देखो एकदम क्रीमी क्रीमी टेक्सचर है ना, एकदम मलाईदार kulfi. और सच बताओ ना बहुत अच्छा बना था, सुपर।